नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हिंदी पढ़ना हम कैसे सीख सकते हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने बताया है कि हम अंग्रेजी कैसे पढ़ सकते हैं, पाँच Steps मैंने बताए हैं और ठीक उसी प्रकार से आज कुछ चरण या कुछ ऐसे कदम मैं बताऊंगा, ऐसे Steps बताऊंगा जिनसे कि हिंदी पढ़ना भी जो है बड़ी आसानी से हम सीख सकते हैं। तो सबसे पहला जो इसका चरण रहता है वो रहता है वर्णमाला की पहचान, उसका पठन अभ्यास, यानी उसको पढ़ने का अभ्यास करना। ये बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कदम है जब भी हम हिंदी भाषा को सीखने का प्रयास करते हैं, विशेष रूप से पढ़ने के दृष्टिकोण से अगर हम बात करें। दूसरा जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण चरण है वो रहता है स्वर व मात्राओं को उनका पठन, उनका पहचान करना और विशेष रूप से स्वर का जो है वो मात्राओं के रूप में जब हम उन्हें जान जाते हैं, जैसे ये जो स्वर है जितने भी ग्यारह के ग्यारह, इन स्वरों की क्या-क्या मात्राएँ हैं और इनको कैसे उच्चारण किया जाता है, कैसे इनका व्यंजन के साथ प्रयोग करके जो है वो नए शब्दों का निर्माण और उसके पश्चात वाक्यों का निर्माण किया जाता है, ये पता करना दूसरा चरण महत्वपूर्ण इसमें रहता है। आ, मैं आपको बता दूं कि आ, इससे पहले इस सीरीज़ में मैं पहले चरण के ऊपर बात कर चुका हूं, इस पर मैंने वीडियोस बना दी हैं वर्णमाला पहचान और पठन की, जिन्हें आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से प्राप्त देख सकते हैं। आज की वीडियो में विशेष रूप से मैं मात्राओं पर जो है वो फोकस करूंगा और मात्राओं के ऊपर ही हम बात करेंगे। और उसके बाद आने वाली वीडियोस में तीसरा चरण जो है यानी कि बारह खड़ी अभ्यास, इस पर बात की जाएगी। और उसके पश्चात इसका जो चौथा चरण है, बहुत ही महत्वपूर्ण चरण है, बारह खड़ी अभ्यास के बाद शब्द निर्माण, और जब शब्द निर्माण आ जाएंगे तो वाक्यों का निर्माण करना बहुत ही सरल व सुगम कार्य जो है वो बन जाता है। और उसके बाद अंतिम जो इसमें स्टेप है या अंतिम जो चरण है, जो कि हर एक चरण का यूं कह सकते हैं कि मूलाधार है, वो है निरंतर अभ्यास करना। हिंदी पढ़ना यदि आप सीखना चाहते हैं तो उसके लिए निरंतर अभ्यास जो है वो आपको करना ही पड़ेगा। इसके बाद आइए आगे बढ़ते हैं आज की इस वीडियो में और कुछ आ, मैंने जैसा कि पहले कहा कि स्वर व मात्राओं के ऊपर जो है वो कुछ और जानकारी आज की इस वीडियो में हम हासिल करने का प्रयास जो है वो करते हैं। तो जैसा कि हम मैंने आपको बताया अब तक हमने क्या-क्या सीख लिया है, एक बार उस पर नज़र मार लें। यदि आप भूल चुके हो या आप दोबारा से उसे पुन, पुनरावृत्ति उसकी करना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से जो है वो उसको देख सकते हैं। हमने स्वरों की जानकारी हासिल की, स्वर का पठन उसको किस प्रकार से लिखा जाता है वो हमने देखा। उसके बाद स्वर के बाद जो है वो हमने व्यंजन की जानकारी जो है वो हासिल की। व्यंजनों में हमने विशेष रूप से क वर्ग की, ख वर्ग की, च वर्ग की, ट वर्ग की, त वर्ग की, फिर प वर्ग की, उसके बाद हमने य से ज्ञ तक के जितने भी व्यंजन वर्ण जो है वो आते हैं उन सबको हमने सीखा।
अब बारी है, इतना तो आपको हमें आ गया है, लेकिन अब हमने आगे क्या सीखना है? अब हमने सीखना है इनका प्रतीकात्मक रूप। किसका प्रतीकात्मक रूप? स्वरों का। देखिए, जब भी स्वर का प्रयोग व्यंजन में किया जाता है तो वो ऐसे ही नहीं लिखे जाते हूबहू, इनका प्रतीक यानी कि इनकी मात्रा जो है वो व्यंजन के साथ जुड़ती है और आवाज़ जो है वो स्वर की ही रहती है। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ये देखिए, मान लीजिए मैं आपको बताता हूँ, आपने क वर्ण जो है वो लिखा है और क वर्ण एक व्यंजन है। क वर्ण क्या है? एक व्यंजन है। ये देखिए, मैं आपको यहाँ पर फिर से बता रहा हूँ, क वर्ण एक व्यंजन है। अब इसके साथ आप एक मात्रा जो है वो लगाना चाहते हैं, आ की मात्रा, तो आप यहाँ पर आ नहीं लिखेंगे, यानी कि स्वर नहीं लगाएंगे, आप इस प्रकार से नहीं लिखेंगे, ये गलत होगा। आप लिखेंगे क और क के बाद आपको इस स्वर का प्रतीक यानी कि इसकी मात्रा जो कि इस प्रकार से होती है, ये आपको लगाना पड़ेगा। और इसे पढ़ा कैसे जाएगा? का करके जो है वो इसे पढ़ा जाएगा। तो ये जानकारी जो मैंने आपके साथ अभी शेयर साझा की, इसके ऊपर ही अब हम जो है वो और ज़्यादा अभी चर्चा करने वाले हैं। अब प्रतीक क्या रहता है? देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि क्या होते हैं प्रतीक। देखिए, आपके सामने यहाँ एक इस इस स्लाइड में जो है वो दो हाथ जोड़े हुए हैं। क्या लगता है आपको, क्या क्या बताया गया है यहाँ पर? यहाँ पर यह बताया गया है कि अगला कि नमस्ते किस प्रकार से करते हैं। ये नमस्ते की मुद्रा है, नमस्कार की मुद्रा है। तो यहाँ पर तो नमस्ते लिखा नहीं है, लेकिन हाथ जुड़े हुए हाथों को देख करके हम समझ गए कि ये नमस्ते हैं। यानी नमस्ते जो शब्द इसके साथ में लिखा हुआ है, इसका प्रतीक क्या है? ये चित्र है इसका प्रतीक। इसी प्रकार से कुछ और प्रतीकों को आइए देखते हैं। तो देखिए, एक और प्रतीक है, जैसे मान लीजिए प्यास लगी है, तो यदि प्यास लगी है तो बच्चा क्या करेगा, अपने हाथों को इस प्रकार से मुंह के पास लेकर आएगा और हम समझ जाएंगे कि बच्चे को प्यास लगी है, यानी कि ये क्या है, प्यास का प्रतीक हो गया। ये क्या हो गया, प्यास का प्रतीक हो गया। अब इसी प्रकार से इसी प्रकार से एक और प्रतीक देखते हैं। देखिए, यहाँ पर एक बच्चा है और ये बच्चा कुछ मांग रहा है। क्या लगता है आपको, पैसे मांग रहा है या खिलौने मांग रहा है? ये खाना मांग रहा है। कैसे पता लग रहा है? इसके मांगने के तरीके से हमें पता चल रहा है कि ये बच्चा भूखा है और भूख जो है वो इसके चेहरे से झलक रही है, यानी कि भूख शब्द तो यहाँ पर लिखा गया है भाषा के रूप में, लेकिन भावों के रूप में वो प्रतीक जो है वो इस प्रकार से देखिए हमें प्रतीक हो रहा है। इसके बाद आगे चलते हैं और अब जिस प्रकार से मैंने आपको बताया इन शब्दों के प्रतीक हैं, वैसे ही स्वरों के भी प्रतीक हैं और स्वरों के प्रतीकों को ही मात्राएं कहते हैं। जैसे अ का कोई प्रतीक नहीं है तो अ की मात्रा नहीं लगती। आ का प्रतीक इस प्रकार से एक खड़ी रेखा है तो देखिए ये इसका प्रतीक जिसे हम आ की मात्रा कहते हैं। फिर ई का प्रतीक, ई का प्रतीक, उ का प्रतीक, ऊ का प्रतीक, री का प्रतीक, ये सब प्रतीक हैं, ठीक है। ये सारे के सारे जितने भी हैं ये सारे के सारे क्या है, प्रतीक हैं, और प्रतीक से हमारा अभिप्राय क्या है, मात्रा से है। जैसे मान लीजिए ये क्या है, ई की मात्रा और ये ई की मात्रा, तो ये क्या है, ये इसका प्रतीक है। यानी कि ये जब भी हम व्यंजन के साथ इस स्वर को लगाएंगे तो हम ये नहीं लगाएंगे, हम ये मात्रा ही लगाएंगे, ये प्रतीक ही लगाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने क के साथ कोई भी मात्रा इनमें से लगानी है, मैं फिर से बताता हूँ। मान लीजिए मैंने ये ए ए स्वर जोड़ना है, तो मैं यहाँ पर इस ए को नहीं लिखूंगा, मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर इसकी जो मात्रा है, ए की जो मात्रा है, ए नहीं लिखूंगा, ए की जो मात्रा है वो लगाऊंगा। और कैसे लगाऊंगा, इस प्रकार से लगाऊंगा, तो ये क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा। इस जानकारी के बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में अब मैं आपको बताऊंगा मात्राओं को और ज़्यादा गहराई से हम सीखने का प्रयास करेंगे, और ये प्रयास हम करेंगे एक ऐप के माध्यम से जिसका नाम है हिंदी मात्रा एंड राइटिंग ऐप। ये ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर पर बड़ी सरलता से मिल जाएगा और मेरा आपसे आग्रह रहेगा आप ज़रूर गूगल प्ले स्टोर पर जाएं और इसको एक बार देखें। बहुत अच्छा ऐप है, मैं आपके सामने इसको प्रयोग करके बताता हूँ और इस एक ऐप के माध्यम से ही आप जो है वो सारी मात्राएँ सीख जाएंगे, उनका पूरा अभ्यास जो है वो आपको करने का अवसर प्राप्त हो जाएगा। देखिए किस प्रकार से ये ये ऐप खुल चुका है, इसमें और बहुत सी चीज़ें हैं, उन पे फिर कभी चर्चा करेंगे। फिलहाल आज हम हिंदी मात्राओं के ऊपर चर्चा करते हैं। अब जैसे मान लीजिए मैंने स्वर ले लिए, अब देखिए स्वर यहाँ पर दिए हुए हैं ना, और स्वरों के साथ साथ यहाँ पर क्या दिया गया है, इनके प्रतीक भी नीचे दिए गए हैं। जैसे आ का प्रतीक है, ई का प्रतीक है, ई का प्रतीक है, अंग का प्रतीक है। और अब इसके ऊपर जैसे आप यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पर अ पे क्लिक किया, तो आपने क्लिक कर दिया, तो देखिए अब अ के जितने भी इससे संबंधित शब्द है वो सारे के सारे आ गए। मैंने पहले ही बताया था अ की कोई मात्रा नहीं रहती है, इसीलिए देखिए क आ गया तो क के साथ कोई भी प्रतीक नहीं लगाया, इसको क ही पढ़ेंगे। क में जुड़ा, देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर कुछ जुड़ने की बात की गई है, तो देखिए यहाँ पर जो है जमा का जो निशान है, ये देखिए इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर इसमें जुड़ा, तो क्या जुड़ा, कुछ भी नहीं जुड़ा, जीरो, कुछ नहीं जुड़ा, तो क्या बन गया, क का क ही रहा, ठीक है जी। तो इस प्रकार से आप ख को देख सकते हैं, ग, घ, इसमें मात्रा जुड़ रही है, लेकिन क्योंकि मात्रा है ही नहीं इसलिए आवाज़ में और लिख लिखावट में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, मैं आपको और कुछ बताता हूँ। जैसे मान लीजिए हमने अब आ की मात्रा को लिया, ठीक है जी। अब आ की मात्रा में देखिए ये क्या है, गधा, क्या है, गधा। ग और धा, ग में कोई मात्रा नहीं है और ध में किसकी मात्रा है, आ की मात्रा है। ये लाल स्याही से इसको जो है वो जो है वो दर्शाया भी गया है। अब इसी प्रकार से गाय है, गाय में भी आप देख सकते हैं आ की जो है वो मात्रा यहाँ पर दिखाई गई है। अब ये देखिए क, क में क्या जुड़ा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आ की मात्रा, और फिर क्या बन गया है? का बन गया, आप देख सकते हैं नीचे। इसी प्रकार से खा, गा, घा, ङा, चा, छा, जा, झा, या, टा, ठा, डा, ढा, णा, ये सारी मात्राएँ जो है वो आप बच्चों का इसमें अभ्यास करवा सकते हैं। देखिए यहाँ पर फिर से देखिए आप, अण, अण में क्या जुड़ा? आ की मात्रा जुड़ी, और उसके बाद देखिए क्या बन गया? अणा बन गया। इस प्रकार से आप करवा सकते हैं बच्चों को। यहाँ पर आप देखिए, ये देखिए इसमें आप खुद लिख भी सकते हैं, प्रयास भी कर सकते हैं लिखने का। ये देखिए इस प्रकार से, ये ये देखिए ये, और इसके बाद अब अगली मात्रा पर हम चलते हैं। देखिए ई की मात्रा, किसकी मात्रा? ई की मात्रा। तो देखिए सबसे ऊपर ही यहाँ पर बताया गया है ई की मात्रा के बारे में। तो देखिए किताब, पहिया, यहाँ ह के ऊपर मात्रा है और यहाँ क के साथ मात्रा है। देखिए क व्यंजन के साथ ई स्वर जोड़ा गया है। अगर हम ध्यान से देखें तो क व्यंजन के साथ ई स्वर जोड़ा गया है, लेकिन ई स्वर का प्रतीक यानी मात्रा ही इसमें जोड़ी जाती है। तो देखिए ई की मात्रा इस प्रकार से लगती है उल्टे हाथ की तरफ से, ठीक है। और अब आप देख सकते हैं हम थोड़ा सा इसमें और ज़्यादा अभ्यास करने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए ये आ गया कि, अब इसको आप यहाँ से मिटा भी सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ से इसको मिटा दिया, देखिए जैसे मैं आपको मिटा रहा हूँ, देखिए इसमें आपको लेखन का जो अभ्यास है वो भी हो जाएगा और साथ साथ में मसल्स की डेवलपमेंट, मांसपेशियों का भी विकास जो है वो बच्चे का इसमें हो जाएगा। आप इसमें अक्षर का जो आकार है वो भी बढ़ा सकते हैं कि अब देखिए खी, गी, घी, इसी प्रकार से ठी, धी भी, ये सारी तरीके जो है वो आप बच्चों के साथ लगा सकते हैं उनको हिंदी मात्राओं का ज्ञान करवाने के लिए। इसके बाद आगे चलते हैं और ई की मात्रा पर बात करते हैं। अभी हमने ई की मात्रा की, अब हम ई की मात्रा पर बात कर रहे हैं। तो देखिए बकरी में कहाँ है ई की, ई की मात्रा? र में। और मछली में कहाँ है? ल में। इसीलिए ये क्या बन गया? मछली। अब देखिए इसी प्रकार से यहाँ की, खी, गी, घी, ची, छी, थी, ये आप अभ्यास करवाएँगे बच्चों को तो उनको इसमें आ जाएगा मात्रा। जैसा कि मैंने बताया था आपको कि जो छोट ई की मात्रा है, जिसको छोटी ई भी कहते हैं, वो इस तरफ से लगती है, यानी कि उल्टे हाथ की तरफ से, और जो बड़ी ई की मात्रा रहती है या जो ई की मात्रा रहती है वो इस तरफ से जो है वो लगती है। इसके बाद हम अब ऊ की मात्रा की बात करेंगे। इसे छोटा ऊ की मात्रा भी कहते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो, वो ये ही मैं आपको जो है वो सलाह दूंगा कि आप इसे उ और ऊ कह करके यदि उच्चारित करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखिए अब इसमें फुटबॉल, फुटबॉल नहीं फुटबॉल, फ़र्क देखिए फुटबॉल, ठीक है, और गुलाब। अब आप बच्चों का अभ्यास करवा सकते हैं। कु, खु, गु, घु। ये अभ्यास जब आप करवाएंगे और मात्रा किस प्रकार से लगेगी वो तो आपके सामने बनी हुई है। देखिए इस प्रकार से मात्रा लगेगी। बाकी व्यंजन वही रहा, लेकिन व्यंजन के साथ क्या जुड़ गया? स्वर जुड़ गया। स्वर का क्या जुड़ा? प्रतीक जुड़ा। क्या जुड़ा? स्वर का प्रतीक जुड़ा। ये देखिए प्रतीक जो था वो जुड़ गया। इस प्रकार से अब ऊ की मात्रा है, जैसे पिछली मात्रा में था उ, इसमें है ऊ। अब भालू, सूरज, भालू, सूरज, ये अभ्यास करवाने पे वो देखिए ढू, दु, फू, वू, ये अभ्यास जितना हम करवाएंगे उतना बच्चे को आता जाएगा। अब यहाँ पर एक और मात्रा है, री की मात्रा। री से ऋषि बनता है ना, तो देखिए री की मात्रा का यहाँ पर प्रतीक भी जो है वो दिया गया है। गृह ग के नीचे लगी है, वृक्ष व के नीचे लगी है। अब आप अभ्यास करवा सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, ये ये इसका प्रतीक है। कौन कौन सा इसका प्रतीक? ये। तो क व्यंजन में री स्वर जुड़ा अपने प्रतीक के माध्यम से, यानी प्रतीक जुड़ा है। री पूरा का पूरा री नहीं लिखेंगे हम, प्रतीक जोड़ेंगे। और इस प्रकार से देखिए हम यहाँ पर जो है वो कर सकते हैं, जैसे द्री, ब्री, भ्री, ये सब कुछ हम इसमें बच्चों को आसानी से करवा सकते हैं। इसके बाद ए की मात्रा है तो केला, फिर शेर। अब इसमें ए की मात्रा तो ए की मात्रा की जब बात करते हैं तो ये दो बार लग जाएगी, मैना और बैल। फिर से बताता हूँ, मैना इसमें म में लगी है और इसमें बैल यानी ब में मात्रा जो है वो लगी है। देखिए कै, ख, ड, फ, य, ल, व, त्र, ज्ञ, ये अभ्यास जो है वो हमें बच्चों को बार बार करवाना है, या जो भी हिंदी भाषा सीखने का अभिलाषी है उसको बार बार करवाना है। अब ओ की मात्रा की बात करें तो देखिए घोड़ा, इसमें घ में मात्रा है। मो मोर की बात करें तो इसमें ओ की मात्रा किसमें है? म में है। अब इसी प्रकार से देखिए म कहाँ है, ये देखिए ये मो, इसी से मोर बना था ना, मो और र व्यंजन जोड़ दिया तो मोर बन गया। अब इसी प्रकार से घोड़े की बात करें तो घो जो है वो कहाँ पर है, अब बच्चों को आप इसमें कह भी सकते हैं, जैसे मान लीजिए घो तो घोड़ा, घोड़ा। ये आप बच्चों से इसका बार बार अभ्यास करवाएं तभी जाकर के जो है वो बच्चों को आएगा। मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था, अभ्यास, निरंतर अभ्यास जो है वो मूल आधार है हर एक चरण में आ, आ, सिद्धि हासिल करने का। अब आओ की बात करें तो नौका, इसमें न में है, कौआ, ठीक है, कौ, खौ, गौ, घौ, छौ, ठौ, है ना, इस प्रकार से, ठीक है, आप करवा सकते हैं। जैसे औरत अगर हम लिखना है तो औरत, इस प्रकार से। अब आगे है अंग। अंग जो है, ये जो स्वर है इसमें इसका जो प्रतीक है वो एक बिंदी है, जैसा कि आप देख सकते हैं त के ऊपर लगी है छोटी सी बिंदी, तो ये इसका प्रतीक है। अब देखिए जैसे ग है तो ग के ऊपर ये बिंदी लगी थी, गंग।
जन, दन, धन, नन, प, फन, पंग, यंग, र, ल, व, इस प्रकार से अभ्यास करवाना है बच्चों को। और आगे है अ की मात्रा, तो देखिए छ के साथ लगाया तो छ, क, ख, ग, घ, ग, च, छ, ठीक है। इस प्रकार से हम अभ्यास जो है वो निरंतर करवा सकते हैं और बच्चों को मात्राओं में जो है वो सिद्धि की ओर हम ले जा सकते हैं। आ, इसके बाद ये फिर से अब जो है वो अ, जैसा कि मैंने कहा ये मात्रा रहित है। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये जो वीडियो रही है ये आपको पसंद भी आई होगी और साथ ही साथ इसमें आपने बहुत कुछ सीखा भी होगा। इस ऐप को आप ज़रूर डाउनलोड करें और ताकि आप जो है वो निरंतर इस प्रकार के अभ्यास जो है वो इस कोविड के परिस्थिति में जो है बच्चों से करवा सकें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखा। आगे आने वाली वीडियो में बारह खड़ी अभ्यास पर हम चर्चा करेंगे और धीरे धीरे जैसा कि मैंने कहा शब्द निर्माण और फिर वाक्य निर्माण से होते हुए पूरे का पूरा हिंदी पढ़ने का जो एक संपूर्ण हम कह सकते हैं कि कोर्स है वो आप इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंच पाएगा। तब तक आप जुड़े रहें। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।